तेरावा अध्याय विदूर जी के उपदेश्ट दिरतराष्ट और गांधारी का वन में जाना सूची कहते हैं विदूर जी तीर्थ यात्रा में महर्शी मैत्रे से आत्मा का ज्यान प्राप्त करते हस्तिनापुर लोटा है उन्हें जो कुछ जानने के इच्छा थी वो पूर्ण हो गई थी विदूर जी ने मैत्रे रिशी से जितने प्रश्ण किये थे उनका उत्तर सुनकर पहले ही श्रिक्रिष्ण में अनेन भक्ती हो जाने के कारण वे सुनने से उपराम हो गये शोनक जी अपने चाचा विदूर जी को आया देख धर्मराजी दुष्टिर उनके चारो भाई दिर्टराष्ट यूत्सू संजे क्रपाचार कुंती गांधारी द्रौबदी सुभुद्रा उत्रा कृपी तथा पांडव परिवार के अन्ने सभी नर नारी और अपने पुत्रों से ही दूसरी इस्त्रियां सब के सब बड़ी प्रस्मता से मानुम्रित श्रीर में प्राण आ गया हो ऐसा अनुभव करते हुए उनकी अगवानी के लिए सामने गये यथा योग्य आलिंगन और प्रणाम मादी के द्वारा सब उनसे मिले और विराजनित उत्कंठा से कातर होकर सबने प्रेम के आसुब है इदुष्टी ने आसन पर बैठा कर उनका यतुलशीत सत्कार किया जब ये भोजन इवं विश्राम करके सुख पुर्व का आसन पर बैठे थे तब इदुष्टी ने विने से जुक कर सब के सामने ही उनसे कहा इदुष्टी ने कहा चाचा जी जैसे पक्षी अपने अंडों को पंखो की छाया के नीचे रखकर उने सेते और बढ़ाते हैं वैसे ही आपने अत्यन्त वातसलिस से अपने करक कमलों की छत्र छाया में हम लोगों को भी पाला पोसा है बार-बार आपने हमें और हमारी माता को विष्टदान और लाक्षा ग्रह के दाह आदी वपत्तियों से बचाया है क्या आप कभी हम लोगों को भी याद करते रहे हैं? आपने प्रित्वी पर विष्ण करते समय किस वृत्ती से जीवन निर्वाह किया? आपने प्रित्वी तल पर किन किन तिर्थों और मुख्य क्षेत्रों का सेवन किया प्रभो आप जैसे भगवान के प्यारे भक्त स्वय में तिर्थ सोरूप होते हैं आप लोग अपने हिर्दे में विराजमान भगवान के द्वारा तीर्थों को भी महा तीर्थ बनाते हुए विच्रम करते हैं। चाचा जी, आप तीर्थ यात्रा करते हुए द्वार का भी अवश्शी गये होंगे। वहां अमारे सहिर्द्यों भाई वंदु यादव लोग, जिनके एक मात्र आरादे देव शिर्कृष्ण है, अपनी नगरी में सुक्से तो है न, आपने यदी जाकर देखा नहीं होगा, तो सुना तवश्शी होगा। यदृष्षर की इस प्रकार पूछने पर विदुर जी ने तीर्थों और यदु वंशिव के समन्द में जो प्रकट होने वाली थी, पांडव विदुर जी की देवता के समान सेवा सतकार करते थे, वे कुस दिनों तक अपने बड़े भाई धिरितराष्ट की कल्यान कामना से सब लोगों को प्रसंद करते वे सुख पूरवक हस्तिनापूर में ही रहे, विदुर जी तो साक्षात धर प्रसंद के साथ राजाय दिर्शिट वन्षधर प्रक्षित को देखकर अपनी अतुल संपत्ती से आनंदित रहने लगे, इस प्रकार पांडव गिरहस्त के काम धंदों में रम गये, और उन्हीं के पीछे एक प्रकार से ये बात भूल गये, कि अंजाने में ही हमारा जीव समर्थ काल मंडराने लगा है, जिसके टालने का कहीं भी कोई उपाय नहीं है, काल के वश्रिभूत होकर जीव का अपने प्रेतम प्राणों से भी बात की बात में वियोग हो जाता है, फिर धन, जन, आदी दूसरी वस्तों की तो बात ही क्या है, आपके चाचा, ताव, सगे संबंदी और पुत्र सभी मारे गए, आपकी उम्र भी ढल चुकी है, शरीर बुढ़ापे का शिकार हो गया है, आप पराये घर में पड़े होए हैं, ओ, इस प्राणी को जीवीत रहने की कितनी प्रवल इच्छा होती है, इसी के कारण तो आप भीम का दियावा प्राणों को रखने में क्या गौरब है, आपकी अज्ञान की हद हो गई, कि अब भी आप जीना चाहते हैं, परन्तु आपके चाहने से क्या होगा, पुराने वस्तर की तरफ उड़ापे से गला हुआ आपका शरीर आपके ना चाहने पर भी ख्षीन हुआ जा रहा है, अब अपनी समझ से हो या दूसरे के समझाने से, जो इस संसार को दूसरूप समझ कर इससे विरक्थ हो जाता है, और अपने अंतकरण को वश में करके, हिर्दे में भगवान को धारण कर, सन्यास के लिए घर से निकल पड़ता है, वही उत्तम मनुष्य है, इसके आगे जो समय आ पाशों को काट कर, अपने छोटे वाई विदूर के दिखलाएवे मार्क से निकल पड़े, जब परम पती व्रता सुबल नंदनी, गांधारी ने देखा के मेरे पती देवतों उस हिमाले की आत्रा कर रहे हैं, जो सन्यासियों को वैसा ही सुख देता है, जैसा वीर रड़ाई के मैदान में अपने शत्रु के द्वारा किये हुए नियायोचीत प्रहार से होता है, तब वे भी उनके पीछे-पीछे चल पड़ीं। कहां है? पुत्र शोक से पिडित दुखिया माता गांधारी और मेरे परम हितैशी चाचा विदूर जी कहां चले गए? ताओ जी अपने पुत्रों और बंदू-बांधों के मारे जाने से दुखी थे, मैं बड़ा मंद बुद्धी हूँ, कहीं मुझ से किसी अप्राहत के आ सूद जी कहते हैं, संजे अपने स्वामी धृतराष्ट को ना पाकर कृपा और सनेही की विकलता से अत्यन प्रीडित और विरहा तूर हो गये थे, वे उदृष्टिर को कुछ उत्तर ना दे सके, फिर धीरे बुद्धी के द्वारा उन्होंने अपने चित को इस्थिर किया हाथों से आखों के आसूं पोचे और अपने स्वामी धृतराष्ट के चर्णों का अस्मरन करते वे इदृष्टिर से कहा, संजे बोले, कूल नंदन, मुझे आपके दोनों चाचा और गांधारी के संकल्प का कुछ भी पता नहीं है, महाबाहो, मुझे तुन महात्माओं ने ठग लिया, संजे इस प्रकार कही रहते कि तुम्ब्रू के साथ देवर्शी नारज जी वहाँ पहुंचे, महराज इदृष्टि ने भाईयों सहीत उठकरों ने प्रणाम किया, और उनका सम्मान करते वे बोले, इदृष्टि ने कहा, भगवान, मुझे अपने दोनों चाचाओं का पता नहीं लग रहा है, ना जानिवे दोनों पुत्र शोक से व्याकुल, तपस्वनी माता गांधारी के साथ यहां से कहां चले गए, भगवान, अपार समुदर में कर्ण धारक के समान, आप ही हमारे पार दर्शक हैं, तब भगवान के परम भक्त, भगवान म मिलाता है और वहीं अलग करता है, जैसे बैल बड़ी रसी में बंधे और छोटी रसी से नथे रहकर अपने स्वामी का भाड होते हैं, उसी प्रकार मनुश्य भी वर्ण अश्रम आदी अनेक प्रकार के नामों से वेद रूप रसी में बंद कर इश्वर के आग्या का नुस इसलिए धर्मराज वे दीन दुखी चाचा चाची असहाय अवस्था में मेरे बिना कैसे रहेंगे, इस अज्यान जन्मन के विकलता को छोड़ दो, ये पांच भौतिक शरीर काल कर्म और गुणों के वश्व में है, अजगर के मुह में पड़ेवे पुरुष के समान ये प हाथ वालों के लिए हाथ वाले, चार पैर वाले पश्वों के बिना पैर वाले, तरणादी और उनमें भी बड़े जीवों के छोटे जीव आहार हैं, इस प्रकार एक जीव दूसरे जीव की जीवन का कारण हो रहा है, इन समस्त रूपों में जीव के बाहर और भीतर वही एक स्वयम प्रकाश भगवान जो संपुन्ड आत्माओं के आत्मा है, माया के द्वारा अनेकों प्रकार से प्रकट हो रहे हैं, तुम केवल उनहीं को देखो, महाराज समस्त प्राणियों को जीवन दान देने वाले वे ही भगवान इस समय इस प्रित्वी दल पर देव आत्माश करने के लिए काल रूप से और्दिन हुए हैं, अब वे देवताओं का कारे पूरा कर चुके हैं, थोड़ा सा काम और शेष है, उसी के लिए वे रुके हुए हैं, जब तक वे प्रभु यहां हैं, तब तक तुम लोग भी उनके प्रतिक्षा करते रहों। और विधी पुरुवक अगनी होत्र करते हैं, अब उनके चित में किसी प्रकार की कामना नहीं है, वेकेवल जल पीकर शांत चित से निवास करते हैं, आसन जीत कर प्राणों को वर्ष में करके उन्हें अपनी छहों इंद्रियों को विश्यों में लोटा दिया है, भगवान जिश्ठान ब्रह्म में एक कर दिया है, उन्होंने अपनी समस्त इंद्रियों और मन को रोक कर समस्त विश्यों को बाहर से ही लोटा दिया है, और माया के गुणों से होने वाले परिणामों को सरवता मिटा दिया है, समस्त कर्मों का सन्यास करके वे इस समय ठूट की तरह इ पूटी के साथ अपने पती के मृत्व को जलते देखकर बाहर खड़ीवी साद्वी गांधारीवी पती का अनुगमन करती हुई उसी आग में प्रवेश कर जाएंगी धर्मराज विदुर जी अपने भाई का अश्चरिय में मौक्ष देखकर हर्शित और व्योग देखकर तिर्ट सेवन के लिए चले जाएंगे देवर्शी नारद योग आकर तुम बुरु के साथ स्वर्ख को चले गए धर्मराज दुष्ट्री ने उनके उपदेशों को हिर्दे में धारन करके शोक को त्याग दिया